उम्शैन्ति आज 17 जून 2022 आज की साकार मुटली से हमें गुण सीखने मिलता है डेटाच्मेंट का अर्थात वैराग्य का वैराग्य अगर हमारे जीवन में है तभी त्याग तपस्या और सेवा हो सकती है अगर वैराग्य नहीं है तो त्याग करना मुश्किल लगता है और त्याग नहीं है तो तपस्या भी नहीं होती है और जीवन में अगर हमने तपस्या करके अपने आपको शक्तिशाली नहीं ब महात्मा बुद्ध थे, वो भी एक राजकुमार थे, जब उन्हें भी वैराग्या आया, तो उन्होंने अपने सारे राजपाट का त्याग किया, फिर तपस्या की, और उस तपस्या के बल से जो अपने जीवन में धारना की, उसके अधार से सब की सेवा की. ब्रम्हा बाबा जिनों को भी साक्षातकार हुए, पुरानी दुनिया के महाविनाश के साक्षातकार, उनके जीवन में भी वैराग्या आया, उन्होंने भी त्याग किया, और फिर तपस्या की, और उस तपस्या के आधार से सब की सेवा कर रहें. तो जब तक हमारे जीवन में वैराग्या नहीं है, तो त्याग तपस्या सेवा नहीं हो सकती. अगर इस पुरानी दुनिया में किसी भी चीज में रस ले रहें हैं, राग हैं, तो हमारा त्याग तपस्या सेवा पॉसिबल नहीं है या बहुत डिफिकल्ट लगेगा. किसी भी चीज में इंट्रेस्ट हैं, पुरानी दुनिया है, विनाश होने वाली है, ये समझ होने के बाद भी अगर इंट्रेस्ट है, तो जैसे कि वो हमारी तपस्या के लिए बाधा है, बैरियर है. चाहे वो कोई भी प्रकार का इंट्रेस्ट हो, घूमने फिरने का, खाने पीने का, या फिर हमें धन इखटा करने का, साधनों का इखटा करने का कोई भी रस अगर है, तो वो हमें त्याग करने में डिफिकल्टी लाता है, और तपस्या सेवा पॉसिबल नहीं होती है, और वहां सफलता न मिलने के कारण से, मन जो है विचलित रहता है, तो हमें अपनी परिपक्व अवस्था बनानी है, जैसे पेड़ पे फल पक जाता है, तो वो भी डाली छोड़ देता है, हलवा भी पक जाता, तो किनारे छोड़ देता है, तो परिपक्व अवस्था के निशा आज सारा दिन में चेक करें अपने अंदर वियराग्य को त्याग तपस्या और सेवा को इन चारों चीजों को को हम अगर प्राक्टस करना चाहते हैं, तो सबसे पहला स्टेप किसी भी चीज से में रस ना हो, एक परमात्मा से ही हम अपनी बुद्धी के तार को जोड़े और उसी से हम सर्व गुण और शक्तियों को अपने जीवन में धारन करें, आज के दिवस की यही शुब कामना, ओम शंती